Hello friends, welcome to Study Side Effect channel. Channel को सब्सक्राइब कर लो for more videos. Tissnet 2023 के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो one of the most important video मेरे मुताबिक ये रहेगा कि आप प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन को समझो और उसकी लेवल को समझो और कैसे क्वेश्चन आते हैं उसी के बेसिस पे अपने प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो ये वीडियो में मैं आपको Tissnet 2023 का सारे क्वेश्चन, जितने भी 100 क्वेश्चन आते हैं Tissnet के, वो सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मैं प्रोवाइड करूँगा। आप पूरे वीडियो को देखना और समझना, और इसके बाद मैं और भी वीडियो लाऊँगा जिसमें बताऊँगा मैं कि प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन को एनालिसिस करते हुए कि आपको कौन से सब्जेक्ट में ज़्यादा या टॉपिक में ज़्यादा आपको फोकस करनी चाहिए। जैसे कि one of the most important Tissnet का अगर Question Paper अगर देखो तो, तो गवर्नमेंट स्कीम्स हमेशा पूछे जाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम हो या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम हो, ज़रूर पूछे जाते हैं। तो ये one of the most important question है, आपको एवरी ईयर में मिलता रहेगा। तो मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा डिटेल, तो लेकिन इस वीडियो में अभी हमें क्या देखना है, सारे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। तो आप ज़रूर देखो, समझो, और अगर आप Tissnet का 2023 का प्रिपरेशन कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर देना, ताकि सारे ही मेरे वीडियो को जब भी अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। फोर क्वेश्चन, इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ मैं, ठीक है। Which of the following is the southernmost point of India mainland? तो ये जो ग्रीन मार्क दे रहा है ना, ये ग्रीन मार्क, ये आपका जो ग्रीन है यानी कि ये करेक्ट है, और इसी पे ही आपको समझना है आंसर को, ठीक है। ग्रीन वाले आपके करेक्ट आंसर है। इसे मैं मिटा देता हूँ, ये बताने के लिए आपको बोला था मैं बस। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। Which of which of the following is the southernmost point of India mainland? और ये सारे ही Tissnet के जो ऑफिशियल answers key होते हैं उसी से एक्सेप्टेड है। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन ये आपने ये जो ग्रीन है ये किसी भी आंसर गलत है, नहीं, ये Tissnet ने जो ऑफिशियली एक्सेप्ट किया था कि ये मेरे उनके मुताबिक ये राइट है, वही वाला ये ग्रीन आंसर है। तो southern most point of India mainland कौन सा है? तो ये है ऑप्शन नंबर टू, कैपी कोमोरिन, ठीक है। Next, the motto of Indian National Army formed by Netaji Subhash Chandra Bose. बहुत ही ये अच्छा क्वेश्चन मैं मान सकता हूँ। तो ये था unity, faith and sacrifice. Next question चलेंगे। ये है आपका India first open rock museum is located in. तो ये क्वेश्चन मोस्टली मतलब जब एग्ज़ाम हुआ था उसके थ्री मंथ पहले का ही करंट अफेयर्स था शायद। तो इस बेसिस पे मुझे लग रहा है कि सबसे ज़्यादा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स होते हैं वो होते हैं आपके लास्ट के सिक्स मंथ्स के। और जो गवर्नमेंट स्कीम्स होते हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया गवर्नमेंट स्कीम, वो आपको सब याद रखना चाहिए, एक साल का पूरा याद रहना चाहिए। और पिछले साल में भी अगर मान लो पूछ लिया गया आपसे जन धन योजना के बारे में, तो ये कब आया था तो आपको पता ही होगा। तो उस, उसको भी आपको याद रखना, उसको करंट अफेयर से मत देखना, वो सब कुछ याद रखना। Mitali Express, a new passenger train inaugurated in 2021 that connect Dhaka with India, start from which Indian railway station? तो इसका आंसर होगा न्यू जलपाईगुड़ी। ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और मैं मुझे पता, आपको पता हो या ना हो, लेकिन ये बहुत इजी भी क्वेश्चन है, क्योंकि जो इसमें पूछा गया not the objective of India new economic reform introduce in the year 1991। तो प्राइवेटाइजेशन था, ग्लोबलाइजेशन था, लिबरलाइजेशन था, लेकिन सेंट्रलाइजेशन नहीं था। Not objective में थर्ड नंबर आंसर करेक्ट हो जाएगा। Bandhan bank was started in India in 2001 for promoting the financial inclusion and women empowerment. ये थोड़ा सभी को पता नहीं रह सकता ये क्वेश्चन कि बहुत ही डीप क्वेश्चन है और 2001 की बात हो रही है, ठीक है। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shankar Narayana Menon Chundiyal was conferred Padma Shri for teaching and promoting. तो ये कलारियपट्टू। तो ये क्वेश्चन देख लो अवार्ड से है, जो कि मैं आपको एनालिसिस में बताने वाला था। अवार्ड्स के क्वेश्चन, गवर्नमेंट स्कीम के क्वेश्चन, ये सब सारे इंपॉर्टेंट है। United Nation Public Service Award was given to the Department of Women and Child Development and Social Welfare, Government of West Bengal for Kanyashree Prakalpa. तो देख लो ये, ये गवर्नमेंट स्कीम है कन्याश्री, उससे आया है और ये वेस्ट बंगाल का स्कीम है। जैसा कि मैंने बताया था, चाहे वो आपका इंडिया गवर्नमेंट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम हो या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट का स्कीम हो, ये आपको ज़रूर याद रहना चाहिए। तो कन्याश्री को मिला है तो ये आप देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Department of Children Development and Social Welfare, Government of West Bengal for the Kanyashree. कौन सा अवार्ड दिया गया? United Nation Public Service Award, ठीक है। Who has adjust the ICC Women Cricketer of the year award for 2020-21 Smriti Mandhana answer है इसका। Next, Khong is a traditional music instrument which Indian state. तो ये क्वेश्चन पढ़ के तो लग ही रहा है ये नॉर्थ ईस्ट किसी भी स्टेट का हो, लेकिन ये सारे ही नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स दिए गए हैं, तो ये गेस करना बहुत ही मुश्किल है। अगर आपको आता ही होगा तब आपको ये पता चल रहा होगा। तो ये क्वेश्चन का लेवल जो है विथ ऑप्शन को देखा जाए तो बहुत ही टफ है ये, क्योंकि सारे ही नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं। तो option fourth Mizoram. Next question है startup India seed fund schemes was launched to provide the financial uh, financial assistance to startup for. देख लो फिर से आ गया सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम, तो ये होगा proof of concept, prototype development, product trials, market entry and commercialisation. Next question चलेंगे। Who the father of Indian football is is a Nagendra Prasad Sarabadhikari. Next question, in which year Operation Flood launched in India? 1970। Operation Flood किसके लिए है आपको पता ही होगा, मिल्क प्रोडक्शन के लिए था। 1970 में आई थी ये operation flood. Dash India officially entry in the Oscar 2022 has been made into the top 5 nominated in the category is Writing with Fire. Writing with Fire is an Indian official entry Oscar has made in the top 5 nominated in this category. तो ये है राइटिंग विथ फायर। तो देख लो अवार्ड से ये क्वेश्चन है, अवार्ड्स के क्वेश्चन आ रहे हैं ना। Which of the following is not correct option? A circular economy favor activity that preserve the value of profit. ठीक है, not a correct option. Next question चलेंगे। Who among the following person is best known for the contribution of afforestation India by planting the tree along a state highway? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। सालूमरदा थिम्मक्का, ये option number 1। PM Gati Shakti scheme फिर से आ गया, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम है और ये 2022 का ही स्कीम था, नो 2021 का था ये। Develop the multi modal connectivity PM Gati Shakti, तो ये फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम आ गया। Fintech app development does not depend on e commerce. Fintech app app development does not depend on e commerce.
Who was the recipient of the Padma Shri from the transgender community for reviving one of the traditional folk dance art form? तो इनका होगा option number four, Matha Manjam Jogati. An explosive underwater volcano in 2021 erupted in the Pacific Ocean. Next question है, the third vaccine approved by the Indian government for vaccinating children name is a Corbevax. The first female speaker of Lok Sabha is Meira Kumar. ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है। Under which scheme can individual from SC ST community or a woman borrower get bank loan between 10 lakh to 1 crore to set up enterprises? देख लो ये फिर से ये सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम आ गया, stand up Indian scheme. Which among the following key underlining reasoning of the agrarian distress in India? Irregular outputs. The Farmer Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act 2020 20 will ensure the better price of farmer and better deal to the consumer by promoting the barrier-free inter and intra-state trade and commerce. Asian Games 2022 will held in China. ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है, ये स्पोर्ट्स कैटेगरी में आएँगे। तो award, sports, art and culture, ये सब इसके करंट अफेयर्स और स्ट्रेटेजी के आपको याद होना चाहिए। Which land based ecosystem has most diversity, तो कौन सा डाइवर्स किसमें होगा? ये तो बेसिक सा क्वेश्चन है। ट्रॉपिकल, अगर आप ज्योग्राफी जानते हो तो ट्रॉपिकल रीजन होगा, ग्रासलैंड रीजन में तो होगा नहीं, डेजर्ट नहीं होगा, टुंड्रा में नहीं होगा। मैक्सिमम पूछा गया मोस्ट, तो ये tropical region. The Van Dhan startup फिर से आ गया ये, ये भी एक गवर्नमेंट स्कीम है। Van Dhan startup is a master plan of the socio economic development for the tribal population in the country. अगर वन धन समझ रहे हो तो वन क्या होता है? वन मतलब फॉरेस्ट होती है ना, तो वन से भी आप कनेक्ट कर सकते थे। अगर आपको नहीं आता था ये आंसर तो ये ट्राइबल हो जाता। ऐसे भी करके आपको चेक करनी रहती है एग्जाम में देते हो तो। वन यानी ट्राइबल, ट्राइबल से रिलेटेड मार दो ठीक। वैसे नो नेगेटिव मार्किंग है, अगर आपको कोई भी आंसर गलत भी होती है तो कोई दिक्कत नहीं है। The latest British colonial state to proclaim itself as a republic is a Barbados. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था।
The Nobel peace prize, ये तो फेवरेट है टेस्ट की, बहुत ही मतलब नोबेल प्राइज तो मैं कहूँ कि एक क्वेश्चन देखने को आपको मिलते ही मिलते हैं। तो ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये 2023 में आएगा ही आएगा, ऐसा नहीं कह सकते हैं, वो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा। लेकिन नोबेल प्राइज़ अगर छोड़ के जा रहे हो तो आप गलत कर रहे हो। मतलब बहुत ये सारे ही नोबेल प्राइज़ जो सिक्स फील्ड में दिया जाता है वो ज़रूर पढ़ के जाना चाहिए, सभी को पढ़ के जाना चाहिए जो Tissnet में बता मतलब इम्पोर्टेंट है। आप नोट डाउन भी कर लो, नोबेल प्राइज़ अवार्ड करके जाना है। Which Indian athletes has been nominated for the 2022 L'Oreal's World Breakthrough Award? Neeraj Chopra. E Shram फिर से आ गया ये government scheme, worker in the unorganised sector. The national education policy, ये भी गवर्नमेंट स्कीम है। मतलब इस बार बहुत ही पूछ लिया गया है जैसा देखा जाए तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के मुताबिक। तो करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स भी इसको बोल सकते हैं क्योंकि ये रिसेंटली बहुत ही सारे गवर्नमेंट, अ, के स्कीम्स हैं और इसको स्टैटिक जीके भी बोल सकते हैं और इम्पोर्टेंट स्कीम्स भी बोल सकते हैं इंडिया की। तो सब कुछ याद रहना चाहिए। The national education policy 2020-20 has recommended to set up a national assessment Parakh centre as standard standard setting body. What does the Parakh stand for? Performance, assessment, review, analysis, knowledge and for holistic development. The recently launched the Bhuvan Panchayat web portal new version used to technology of which organization? Indian Space Research Organization. अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं भी आता हो तो इसरो लगाना चाहिए था, क्योंकि इसरो के मुताबिक यहाँ पे कोई सा भी ऑप्शन नहीं है जो ये काम कर सकता है। ठीक है, भुवन। विच कथक घराना, ये करंट अफेयर के थे जो पंडित, अ, बिरजू महाराज जो थे उनका डेथ हो गया था। ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। वो कौन से घराने के थे? लखनऊ घराने के थे। और ये क्वेश्चन किसमें आएगा? आर्ट एंड कल्चर में। इसे आर्ट एंड कल्चर का करंट अफेयर्स भी आप जान सक मान सकते हो। तो art and culture most important है। एक मैं अगर Tissnet की बात करूँ, अदर एग्जामिनेशन की यहाँ पे बात नहीं हो रही है, लेकिन टेस्ट के लिए आर्ट एंड कल्चर इंपॉर्टेंट है। The first genetically modified crop to introduce India was BT cotton. ये स्टैटिक जीके से है। Income tax in India was introduced by James Wilson. Income tax in India was introduced by James Wilson.
गंगूबाई देख लो, ये आर्ट एंड कल्चर में आ गया। The movie Gangubai Kathiawadi is adapted from a chapter from the book title Mafia Queens Mumbai written by Hussain Zaidi. James Wilson, ये था क्वेश्चन आपका। और, और दो क्वेश्चन होंगे। UNESCO 2020-21 state of the education report for India is title to no teacher no class. Current affairs के क्वेश्चन है। लास्ट है द सुरक्षित दादा दादी नाना नानी अभियान इन ऑल वन ये 112 aspirational district was spearheaded by Niti Aayog and Piramal Foundation to reach out more than 1.5 million senior citizen residing in this district. तो ये पिरामल फाउंडेशन का होगा। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था। ये बहुत ही उस वक्त मतलब जो ये करंट अफेयर्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स में था ये पिरामल फाउंडेशन का ये दादा दादी नाना नानी अभियान। तो ओनली 40 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, मैं बता दूं आपको ओनली 40 क्वेश्चन होते हैं टेस्ट में। 40 क्वेश्चन से ना एक ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे ना एक ज़्यादा कम देखने को मिलेंगे। ओनली 40, ऐसा नहीं है कि ये इंक्रीज होता है डिक्रीज होता है, ओनली 40 क्वेश्चन होते हैं। और बाकी के जो क्वेश्चन होते हैं वो मैथमेटिक्स एंड लॉजिकल रीजनिंग होते हैं एंड इंग्लिश होते हैं, इंग्लिश के। तो ये क्वेश्चन है एंजल, तो आप पढ़ सकते हो ये मैथमेटिक्स एंड लॉजिकल रीजनिंग। मैं ये क्वेश्चन को आपके लिए आगे बढ़ा देता हूँ, आप देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। यहाँ पे सॉल्यूशन करने की तो टाइम नहीं है इतनी। इनकम ऑफ बेसिक्स है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का क्वेश्चन है, ये देख सकते हो, रेशियो प्रोपोर्शन है। क्लॉक की क्वेश्चन, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो क्लॉक के क्वेश्चन आते रहे हैं, बेसिक से क्वेश्चन है। थ्री फिफ्टी, हम्म। ये नंबर सीरीज के क्वेश्चन है। अगर मेरे वीडियो में जाओगे तो बहुत सारे नंबर सीरीज के भी वीडियो आपको देखने को मिलेंगे, तो ये नंबर सीरीज के लॉजिकल रीजनिंग में आपको मिल जाएंगे। The cost price of profit and loss का क्वेश्चन आया है, तो ये सब आप नोट डाउन कर सकते हो। वैसे तो मैं सिलेबस का वीडियो लाऊंगा ही, तो देखते जाओ। ये रेशियो, रेशियो से क्वेश्चन है, पाई चार्ट, ये भी ज़्यादा टफ नहीं कह सकते ये सब क्वेश्चन को।
Fourteen number question, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, last होगा ये थर्टी क्वेश्चन होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ये आपका डीआई। इसने खुद अपने सिलेबस में बोला है कि मैंने डी आई एक्स करूँगा। तो इसमें आपको बता दूं कि 40 क्वेश्चन होते हैं जनरल नॉलेज के और 30 क्वेश्चन होते हैं आपके मैथमेटिक्स एंड लॉजिकल रीजनिंग के और 30 क्वेश्चन होते हैं आपके इंग्लिश के भर रीजनिंग। इसमें भी आपको 30 क्वेश्चन मिलेंगे। बेसिक से क्वेश्चन होते हैं ये। ये अब अगर आपको स्कोरिंग करना है तो इंग्लिश में ही आप कर सकते हो इसलिए। Spot the error, fill in the blanks, synonym, antonyms, ये पैसेज वाला, fill in the blanks, which of the following indicate the solve the activity to enjoy was running, they liked only running. मैं ये स्लो इतनी चला रहा हूँ ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सको। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन, जैसा कि सिलेबस में वीडियो लाऊंगा उसमें सब कुछ दिया गया, तो ये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन दिया गया है, वो क्वेश्चन आता भी है और ये हर बार आता है, ऐसा नहीं कि पहली बार आ रहा है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। और ये कितने नंबर क्वेश्चन चल रहे हैं आपके, 24, इसमें भी 30 क्वेश्चन होते हैं।
फोर्टी क्वेश्चन सबसे ज़्यादा जीके का होता है, फोर्टी क्वेश्चन, फिर थर्टी क्वेश्चन में जिसमें रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स इंक्लूड रहते हैं और थर्टी मार्क्स के होते हैं। अब ऐसा नहीं होता है कि फिफ्टीन मार्क्स का अगर रीजनिंग होगा और फिफ्टीन मार्क्स का मैथमेटिक्स होगा, वो बिल्कुल नहीं है, कितने भी हो सकते हैं। और ये बिल्कुल थर्टी मार्क्स का आपका वर्बल रीजनिंग जो कि इंग्लिश में आते हैं जो भी पार्ट्स, वो आपको पढ़ के जाना है। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देख रहे हो कितने रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इस बार दिए गए हैं, ट्वेंटी एट। इतना पढ़ोगे अगर नहीं कर पाओगे तो आपका टाइम लिमिट तो ख़त्म हो जाएगी, जैसा कि मुझे लग रहा है इतने सारे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है। इसलिए पहले वैसा क्वेश्चन कर लो जो सारे ही आते हैं, सबसे पहले जीके स्टार्ट करना। ट्वेंटी नाइन और लास्ट क्वेश्चन होगा ये थर्टी। तो ओके फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको सारे ही क्वेश्चन प्रोवाइड कर दिए हैं 2022 के लिए, आप सारे ही वीडियो जो भी अपलोड होंगे अपने प्रिपरेशन के लिए ज़रूर देखते रहना। तो okay friends, thank you for watching this video.